Now the first question says that in glycolysis the net gain of ATP molecules is, कितने होते हैं एटीपी मॉलिक्यूल्स प्राप्त ग्लाइकोलिसिस के बाद? तो ये आप लोगों से पहले क्वेश्चन में पूछ रहा है, ग्लाइकोलिसिस पूछ रहा है। Glycolysis, in glycolysis the net gain of ATP, ATP का फुल फॉर्म जरूर याद रखें, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और जहां पर एटीपी याद हो जाए तो एडीपी आप लोगों को आसानी से याद हो जाएगा, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट। तो यहाँ पर ट्राइफॉस्फेट है, वहाँ पर डाइफॉस्फेट था। यहाँ पर ग्लाइकोलिसिस में कितने गेन होते हैं एटीपी के मॉलिक्यूल्स, तो इसका उत्तर आप लोगों से पूछा जा रहा है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, टू है, जीरो है, फोर है एंड एट है। अगर आपने उत्तर लगा दिया तो ये अच्छी बात है। चलिए मैं बता देता हूँ, ग्लाइकोलिसिस में जो गेन ऑफ एटीपी मॉलिक्यूल्स की जब भी बात होगी तो आप लोगों को लगाना है उसके नंबर चार। ठीक है, क्लियर हो गया। Four is the right answer of the given question. Question number two देख लेते हैं। ग्लाइकोलिसिस ये जो प्रोसेस होती है ये टेक्स प्लेस इन, तो कहाँ पर ये प्रोसेस कंप्लीट होती है आप लोगों से पूछा जा रहा है। तो नाम में लग रहा होगा cytoplasm, ribosome, mitochondria, endoplasmic reticulum. देखिए चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे, ग्लाइकोलिसिस की बात की जा रही है। लाइट रिएक्शन, डार्क रिएक्शन, ये सब तो साइड में कर दीजिए, ठीक है, फोटोसिंथेसिस साइड में कर दीजिए। ग्लाइकोलिसिस की बात हो रही है, ये किस में होगा? क्या ये राइबोसोम में होगा? बिल्कुल नहीं। क्या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होगा? बिल्कुल नहीं। क्या ये माइटोकॉन्ड्रिया और साइटोप्लाज्म, यहाँ पर दो बच्चे ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कंफ्यूजन बहुत होता है, कई बच्चे स्टूडेंट माइटोकॉन्ड्रिया लगा के आते हैं, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया गलत हो सकता है क्योंकि इसका right answer glycolysis takes place in the cytoplasm. तो ये प्रोसेस किस में होती है? साइटोप्लाज्म में कंप्लीट होती है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, और one of the following organism, इन चारों में से कौन सा ऑर्गेनिज्म ऐसा होता है जो जीवित रह सकता है विदाउट ऑक्सीजन के? तो बिना ऑक्सीजन के जीवित रहने वाला जो ऑर्गेनिज्म है वो आपको बताना है गिवन ऑप्शन। ठीक है, ऑप्शन दिए हुए हैं, क्या अमीबा होगा, क्या यॉक होगा, क्या ईस्ट होगा या फिर लीच होगा। चलिए मैं बता देता हूँ क्लियरली। ठीक है, यहाँ पर पहला है ऑप्शन अमीबा। अमीबा ऑस्मोसिस करता है, आप लोगों को पता होगा, डिफ्यूजन प्रोसेस करता है। यहाँ पर एक सेल के द्वारा सारी प्रोसेसेस होती हैं, यहाँ तक कि रेस्पिरेशन भी करता है। ठीक है, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। यॉक की बात करें, या ये तो काफ़ी बड़ा ऑर्गेनिज्म है, ये तो अपने आप में ही यॉक नहीं हो सकता। ठीक है, लीच जिसको यहाँ पर हम लोग जानते हैं जोंक के नाम से, और जोंक रेस्पिरेशन करता है in the presence of oxygen, तो इसको भी आवश्यकता होती है। जबकि ईस्ट पाउडर आप लोगों ने पढ़ा था, जब आप लोगों ने क्या तैयार किया था, भटूरा बनाया था घर में। ठीक है, yeast powder is baking soda, या sorry, yeast powder is basically used in baking. तो बेकिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस का उत्सर्जन करता है, ये आप लोगों ने पढ़ा था। एनएरोबिक रेस्पिरेशन करता है, ये भी आप लोगों ने पढ़ा था। एनएरोबिक रेस्पिरेशन होता क्या है, द प्रोसेस जिसमें हम लोग विदाउट ऑक्सीजन के, बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में रेस्पिरेशन करते हैं। ठीक है, तो yeast is the common example of the given option. ठीक है, ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसको ऑक्सीजन की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती, उसका नाम है यीस्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Question number four, which of the following is not produced during anaerobic respiration in the cellular fungus. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो प्रोड्यूस नहीं होता, कब नहीं प्रोड्यूस होता? During anaerobic respiration in the cellular fungus में, ठीक है। तो आपसे सिंपली वे में एनारोबिक रेस्पिरेशन के माध्यम से ये क्वेश्चन कहा गया। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इसका जवाब जरूर दोगे। तो मैं इसके लिए थोड़ा सा बता देता हूँ। एनारोबिक रेस्पिरेशन वो रेस्पिरेशन होती है जिसमें प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन बिल्कुल आपको शो नहीं कराना है। तो C two H five O H, ये ध्यान रखिएगा, ये चीज़ जो होती है ये one molecule of acetic acid, sorry ये वन मॉलिक्यूल ऑफ अल्कोहल तैयार होता है। और साथ में आप लोगों ने ये भी पढ़ा था कि some amount of carbon dioxide release होता है, ठीक है, ये सब कुछ सही है, ठीक है। और अगर बात कर लेते हैं एरोबिक, तो दोनों में बताता हूँ, एरोबिक रेस्पिरेशन और एनारोबिक रेस्पिरेशन में दोनों में मैं डिफ्रेंशिएट बता देता हूँ। देखिए, अगर in the presence of oxygen है तो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज जो बनेगा, देखिए C six H twelve O six, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है। इसका ऑक्सीडेशन कराना है आपको, क्या कराना है? In the presence of oxygen, इसी को बोलते हैं ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन होता है और क्या निकलता है, प्रोडक्शन किसका होता है? कार्बन डाइऑक्साइड का प्रोडक्शन होता है, सिक्स मॉलिक्यूल्स होते हैं। और साथ में ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर वाटर भी तैयार होता है और साथ में सम अमाउंट ऑफ एनर्जी भी रिलीज होती होगी। आप लोगों को पता होगा six seventy three kilo calorie ऊर्जा, ये भी आपको पता होगा। ये चीज़ जो बताई जा रही है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से आप लोग समझे। एक ग्लूकोज, ये जो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल है ये ऑक्सीडाइज हो रहा है और साथ में ध्यान रखिएगा छः कार्बन डाइऑक्साइड के मॉलिक्यूल और छः वाटर के मॉलिक्यूल्स निकालता है। अब बात करें एनारोबिक रेस्पिरेशन की, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो C six H twelve O six oxygen अनुपस्थित है, यहाँ पर ऑक्सीजन बिल्कुल शो नहीं कराना है। तो ये क्या होगा, ये दो molecule C two H five O H मतलब एल्कोहल में टूटेगा और some amount of carbon dioxide release होगा, ठीक है, ठीक, आगे बढ़ते हैं। और बहुत ही कम मात्रा में एनर्जी मिलती है, ठीक है, बहुत ही कम मात्रा में एनर्जी मिलेगी, ठीक है। अब यही आप लोगों से पूछ रहा है कि क्वेश्चन क्या था, एक बार देख लेता हूँ। Which of the following is not produce during anaerobic respiration in the cellular fungus. तो एनारोबिक रेस्पिरेशन में क्या चीज़ क्या चीज़ नहीं मिलेगी, तो आप लोगों ने देखा होगा रेस्पिरेशन, अभी मैंने दोनों तरह की प्रोसेस लिखी थी, मैंने एच टू ओ सोने करा था दूसरी वाली रिएक्शन में, ठीक है, याद आ गया ना। पहले वाले में तो एच टू ओ निकाला था मैंने, carbon dioxide plus H two O, लेकिन सेकंड रिएक्शन में मैंने एच टू ओ नहीं निकाला था, तो इसका राइट आंसर बी ही है। अगला क्वेश्चन है fermentation in human body occurs in the cell of. Fermentation होता है क्या, पहले तो मैं ये बता देता हूँ। फर्मेंटेशन एक प्रोसेस होती है जो कि basically discovered by the Louis Pasteur in 1857 में, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन में फर्मेंटेशन प्रोसेस को बताया गया था। क्लास एट्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, सेकंड चैप्टर में, याद कीजिए माइक्रोब्स।
माइक्रो ऑर्गेनिज्म के वाले चैप्टर में। तो फिलहाल यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है fermentation in human being occurs in the cell of. Fermentation एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें शुगर से कन्वर्ट होता है, क्या अल्कोहल बन, बनता है, ठीक है। यहाँ पर कह रहा है फर्मेंटेशन ह्यूमन बॉडी की अगर बात करें occurs in the cells of, तो बॉडी में, ह्यूमंस बॉडी में कहाँ पर ये बनता है, तो ये बनता कहाँ पर, ये आप लोगों से पूछ रहा है। तो ये सिर्फ और सिर्फ ध्यान रखिएगा मसल्स में बनता है, ठीक है। कभी कभी आप लोगों ने देखा होगा पैर जो है दर्द होते हैं या फिर पैर जो है चलने में असमर्थ हो जाते हैं कभी कभी, तो ये मतलब ही होता है कि शुगर कन्वर्ट इनटू अल्कोहल, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को समझना पड़ेगा। Question number six, fermentation process ही यही होती है कि शुगर का कन्वर्जन हो रहा है अल्कोहल में। During respiration the exchange of gases takes place in, तो रेस्पिरेशन में जो गैसेस का जो एक्सचेंजेस होता है वो किसके द्वारा होता है, ठीक है। रेस्पिरेशन प्रोसेस में जो गैसियस एक्सचेंजेस होता है बेसिकली डन बाई, तो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे और ये चारों ही ऑप्शन आप लोगों ने लंग्स में पढ़े थे, तो लंग्स के पार्ट्स तो आप लोग जरूर याद करिएगा और साथ में ध्यान रखिएगा जो रेस्पिरेशन ट्रैक्ट आप लोगों को मैंने बताया था उसको भी जरूर सीक्वेंस याद करें, ठीक है। चार ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों से पूछ रहा है तो बता देता हूँ, alveoli is the common example of the given question. During respiration the exchange of gases basically takes place by alveoli, ठीक है। तो बी ऑप्शन अगर आपने लगाया तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है। चलिए समझते चलते हैं, काफी कुछ सीखने के लिए मिल रहा है आज। Which of the following increase in the muscle cells when they are lacking in O two. अगर मान लीजिए हमारे मसल्स में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो होता क्या है, कौन सी चीज़ ज़्यादा रिलीज होने लगती है, क्या बनने लगता है, which of the following increase हो जाता है, शरीर में बढ़ने लगता है, मसल्स में बढ़ने लगता है, तो लैक ऑफ ऑक्सीजन, तो ये आपसे पूछ रहा है। तो अभी क्वेश्चन इसी तरह का आया था लेकिन थोड़ा सा ये डिफर है, ठीक है। क्या चीज़ बनेगा, क्या यूरिक एसिड होगा? बिल्कुल नहीं, यूरिक एसिड की तो बिल्कुल बात ही नहीं करनी है, ठीक है। यूरिया बिल्कुल नहीं करना है, लैक्टोज बिल्कुल नहीं करना है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बिल्कुल नहीं करना है, तो कहना क्या है, लैक्टिक एसिड तैयार होने लगता है, ठीक है। Lactic acid the right answer of given question. Question number seven का आंसर सी है, लैक्टिक एसिड। अगला क्वेश्चन है व्हेन एयर इज, क्या है क्वेश्चन देख लेते हैं एक बार, थोड़ा सा आगे पीछे हो गया। क्वेश्चन एट है when air is blown from mouth, ठीक है, अगर वायु को अपने आपने मुंह से फूका है इनटू ए टेस्ट ट्यूब में containing lime water, lime water की उपस्थिति में आपने टेस्ट ट्यूब से जो है फूक मारी है, the lime water turns into milky due to the presence of, lime water का कलर जो था वो चेंज हो गया अचानक से, मिल्की वे में चला गया, दूध के रंग में पहुंच गया। तो इसका कारण क्या था, आपके मुंह से कौन सी गैस निकली थी जिसकी वजह से lime water is convert directly into milky colour, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, क्या चीज़ सही होगी, आपको क्या लगता है आपके मुंह से कौन सी गैस निकली थी? देखिए रेस्पिरेशन करते समय आप लोग ऑक्सीजन गैस का यूटिलाइजेशन करते हो, ऑक्सीजन गैस की उपस्थिति जो है अंदर ले जाते हो और साथ में कौन सी गैस निकालते हो, कार्बन डाइऑक्साइड। लाइम वाटर के साथ कार्बन डाइऑक्साइड मिल्की वे देता है, मिल्की कलर देता है, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड ही आपने फूक मार के बाहर निकाली थी। अगला क्वेश्चन है which of the following is correct sequence of the Air passing during inhalation. तो इनहेलेशन का मतलब होता है, ध्यान रखिए क्वेश्चन समझिएगा, कभी कभी एक्सहेलेशन में बच्चे गड़बड़ करके आते हैं। इनहेलेशन का मतलब होता है सांस अंदर लेना। तो सांस जब आप लोग लेते हैं तो कौन सा प्रोसेस सही है, तो नाइन्थ वाला जो ऑप्शन आपको चूज करना, सबसे पहले मैं बता देता हूँ, आप लोगों ने ट्रैक्ट पढ़ा है तो अच्छी बात है, पीएलटी याद करिएगा। क्या याद करना है? पीएलटी। अगर ये याद हो गया तो आपको पूरा सीक्वेंस याद हो गया, ठीक है। सबसे पहले नाक से हवा अंदर जाती है, इसका मतलब नॉस्ट्रिल तो जरूर लगाना है। पी से फेरिंग्स हो गया, एल से लैरिंग्स हो गया, टी से ट्राइकिया हो गया। क्या ये ऑप्शन कहीं मिल रहा पीएलटी वाला? कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है। ये एलपीटी मिल रहा, ये तो बिल्कुल नहीं होगा, टीपीएल बिल्कुल नहीं होगा, एंड ये तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता क्योंकि लैरिंग्स पहले दे दिया है। तो चौथा ऑप्शन ये अपने आप में सही हो गया क्योंकि पीएलटी वाला सीक्वेंस हमको यहाँ पर मिल गया, ठीक है। उसके बाद alveoli is the last option, यहाँ से गैसीय एक्सचेंजेस होता है, वो तो बात की बात है, आप लोगों ने सीक्वेंस याद कर लिया। क्वेश्चन अगला है, Krebs cycle is takes place in which organelles, ठीक है। तो किस सेल ऑर्गेनेल में क्रेब्स साइकिल की प्रोसेस कंप्लीट होती है, तो ये आप लोगों से पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर टेन में। तो सारे ऑप्शन दिखा देता हूँ आप लोगों को, यहाँ पर दो ऑप्शन देख ही लिए, चार ऑप्शन आपके लिए फिर से बताता हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, Krebs cycle is takes place in which cell organelle. तो आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में सेल ऑर्गेनेल्स काफ़ी पढ़े थे, उन्हीं में से यहाँ पर चार ऑर्गेनेल्स रखे गए हैं। चारों के नाम मैं बता देता हूँ। माइटोकॉन्ड्रिया है, दूसरा क्लोरोप्लास्ट है, तीसरा साइटोप्लाज्म है और चौथा है न्यूक्लियस। तो आपको बताना है क्रेब्स साइकिल कहाँ पर होती है। ये जो क्रेब्स साइकिल होती है ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया, ये Krebs cycle basically takes place in the mitochondria, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन का क्लियर हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं question number eleven. Question number eleven simply way में पूछ रहा है which of the following is known as the energy currency of the cell in biology. Most important question है, 2018 में ये पूछा भी गया था, ठीक है। इसको जरूर समझें अच्छे से। तो क्या चीज़ है, इनमें से कौन सी एनर्जी करेंसी कहलाती है? तो एनर्जी करेंसी मतलब जिससे हमको ऊर्जा मिलती है, जिससे हम कार्य करने की क्षमता मिलती है, हम लोग जो वर्क डन कर पाते हैं in in the presence of this one, ठीक है, इसकी उपस्थिति के कारण ही हमको एनर्जी मिल पाती है। तो क्या चीज़ होती है एनर्जी करेंसी जिसको हम बोलते हैं सेल्स में, ये सेल्स में एनर्जी करेंसी के रूप में जाना जाता है। ये आप लोगों से क्वेश्चन में पूछ रहा है, तो आंसर जरूर देते चलें जिसमें मुझे पता चले कि आपको आंसर आता है। अभी याद कीजिए मैंने एक रेस, एक रेस्पिरेशन वाली एक प्रोसेस लिखी थी, तो वही प्रोसेस में लास्ट में मैंने एनर्जी लिखा था 673, तो यहाँ पर वो 673 जो एनर्जी थी वो in the form of ATP थी, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट। एनएडीपी एनएडीएच बिल्कुल नहीं हो सकता, एडीपी बिल्कुल नहीं हो सकता, और तीसरा ऑप्शन जेटीपी बिल्कुल नहीं हो सकता। लास्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। एनर्जी करेंसी को हम लोग एटीपी के नाम से जानते हैं। लेंटिकल्स आर फाउंड इन, तो ये जो लेंटिकल्स होते हैं ये कहाँ पर पाए जाते हैं? चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, ये सच चारों पार्ट्स प्लांट्स के ही होते हैं। लेंटिकल्स जो लेंटिसेल्स होते हैं या लेंटिकल्स जो होते हैं वो बेसिकली फाउंड इन कहाँ पाए जाते हैं ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। देखिए पहली चीज स्टेम ऑफ यंग प्लांट बिल्कुल नहीं पाए जाएंगे, बनते ही नहीं है। सेकंड है स्टेम ऑफ ओल्ड प्लांट, हाँ बन चुके हैं बिल्कुल, यहाँ पर ये ऑप्शन निकाल के रख लेते हैं। तीसरा option roots of the young plant बिल्कुल नहीं हो सकता, यंग तो बिल्कुल नहीं, लीफ ऑफ ओल्ड प्लांट बिल्कुल नहीं हो सकता। इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन सेकंड है, B, B answer is the right one. चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है क्लियर हो गया। अब हम लोग बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सेकंड पार्ट की इस वीडियो में ध्यान रखिएगा, एंड तक जरूर देखें। 19 क्वेश्चंस ओनली हैं, इसको जरूर कंप्लीट कर लें, ठीक है। और बाकी जो वीडियोस बाद में आएंगी वो सेकंड चैप्टर, जब मैं सेकंड नहीं, इस समय तो मैं 30% रिड्यूस करके चलूँगा। सेकंड चैप्टर जैसे कि पिछली बार रिड्यूस हुआ था, इस बार भी मैं रिड्यूस करके ही चल रहा हूँ। तो थर्ड चैप्टर में पढ़ाऊंगा इसके बाद डायरेक्टली, ठीक है। How do organism reproduce, most important chapter है, काफ़ी क्वेश्चन उससे बनते भी हैं। Question 13, the two organism breathe only through their moist skin. इनमें से दो ऑप्शन ऐसे होंगे, मतलब एक ऑप्शन ऐसा है जिसमें दो ऑर्गेनिज्म के नाम दिए हैं, वो करते क्या है, स्किन से रेस्पिरेशन करते हैं, ब्रीथ मतलब सांस लेते हैं। तो कौन-कौन से ऐसे एग्जाम्पल हैं जो मॉइस्ट स्किन से सांस लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13, तो चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, आंसर जरूर बताते चलें जिसमें आप लोगों को अपनी तैयारी के बारे में पता चलते रहे। देखिए फिश तो बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि फिश क्या करते हैं, गिल्स की सहायता से ही क्या करते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, ठीक है। ये क्लियर हो गया, फिश बिल्कुल नहीं हो सकता। देखिए सेकंड ऑप्शन है लीच एंड अर्थवॉर्म, ठीक है। अर्थवॉर्म तो बिल्कुल सही है और लीच भी बिल्कुल सही है। लीच मतलब होता है जोंक, जोंक और अर्थवॉर्म ये दोनों ही ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, अपनी मॉइस्ट स्किन, नमी युक्त त्वचा से सांस ले लेते हैं, ठीक है। जबकि फ्रॉग ऐसा नहीं कर पाता, ठीक है। अर्थवॉर्म तो सही था, फ्रॉग नहीं सही था और लास्ट में फिश बिल्कुल भी नहीं सही था। तो जो बेस्ट सूटेबल एग्जाम्पल है वो 13 का बी है, ठीक है। आगे बढ़े, आगे क्वेश्चन नंबर 14 है, appropriate on the anaerobic respiration में। देखिए ये तो मैंने बताया था आप लोगों को, याद कीजिए क्या बताया था मैंने आप लोगों को कि in the absence of oxygen glucose का ऑक्सीडेशन होता है, सॉरी ग्लूकोज का ऑक्सीडेशन बिल्कुल नहीं हो रहा था, ग्लूकोज सीधे क्या हो रहा है, directly converted into two molecule of alcohol, ये आप लोगों को मैंने बताया था, और साथ में some amount of carbon dioxide ये बताया था, ये भी याद होगा आप लोगों को तो अच्छी बात है, और सम अमाउंट एनर्जी भी बनती है, ये ध्यान है तो अच्छी बात है। तो आपसे क्वेश्चन नंबर 14 समझ में आ गया होगा कि क्या कहने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो जो अल्कोहल है उसी को हम लोग बोलते हैं पायरुवेट, ठीक है, पायरुवेट बोलते हैं उसी को, इसको अच्छे से आप लोग समझ लीजिए। तो क्या बनता है, ग्लूकोज कन्वर्ट हो रहा है पायरुवेट में, मतलब C six H five O H, ठीक है, C six H five C two H, sorry C two H five O H, ध्यान समझिए C two H five O H, ठीक है, ये कन्वर्ट होगा। उसके बाद क्या बना था, कार्बन डाइऑक्साइड और सम अमाउंट ऑफ एनर्जी भी तैयार हुआ था, ठीक है। ये चीज़ें आप लोगों ने कितने अमाउंट है मैं बता देता हूँ, 21 किलो कैलोरी ये अमाउंट था एनर्जी का, ये बनता है कब, एनारोबिक रेस्पिरेशन में। तो ऑप्शन समझ में आ गया होगा, ध्यान से समझिएगा। ग्लूकोज ये ऑक्सीडेशन नहीं हो रहा है in the, in the absence of oxygen की उपस्थिति में होता है। ऑक्सीजन का कहीं भी आप लोगों को ऑक्सीडेशन नहीं दिखाना, पायरुवेट के बाद कार्बन डाइऑक्साइड और सम अमाउंट ऑफ एनर्जी बनता है, यही प्रोसेस है, क्लियरली आप लोग समझ गए होंगे। अब क्या होगा यहाँ पर ये भी देख लेते हैं। यहाँ पर अब जो इंपॉर्टेंट चीज़ है क्वेश्चन नंबर 15 में, the breathing and respiration in woody stem of a plant takes place through. तो ब्रीदिंग एंड रेस्पिरेशन ये जो प्रोसेस होती है रेस्पिरेशन की, किसी भी ऐसे पेड़ में जो बड़े से होते हैं, वुडी स्टेम जिनकी होती है मोटी ताजी उनके बारे में बात की जा रही है, किसके थ्रू वो रेस्पिरेशन करते हैं। तो किसके थ्रू रेस्पिरेशन करते हैं, अभी आप लोगों ने पढ़ा था जब अच्छे खासे पेड़ बन जाते हैं, न्यू से ओल्ड हो जाते हैं, तो रेस्पिरेशन थ्रू द जो वुडी स्टेम हो जाते हैं वो लेंटिसेल्स की वजह से रेस्पिरेशन करते हैं और ब्रीदिंग करते हैं, ठीक है, लेंटिसेल्स की वजह से। क्लियर हो गया, अभी आप लोगों ने सीखा भी था इसके बारे में काफ़ी कुछ। Next question number 16, the product of alcoholic fermentation. ये जो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होता है, फर्मेंटेशन एक प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है, शुगर का कन्वर्सन होता है इनटू अल्कोहल में, तो शुगर से अल्कोहल में कन्वर्ट करें, इसी को फर्मेंटेशन बोलते हैं। क्वेश्चन है the product of alcoholic fermentation is, तो क्या बनता है अल्कोहलिक फर्मेंटेशन के बाद, कौन सी चीज़ हमको प्राप्त होती है, ये आप लोगों से पूछ रहा है। तो क्या जो शराब होती है या फिर जो अल्कोहल तैयार है उसका नाम है एथिल अल्कोहल, यही answer C, C two H five O H, ये एथिल अल्कोहल बनती है, ठीक है। The product of alcohol fermentation, इसके बाद हम लोग को एथिल अल्कोहल प्राप्त होती है, ठीक है। लास्ट थ्री क्वेश्चंस भी मैं क्लियरली समझा देता हूँ। Which of the following is most likely to have a much higher breathing rate, इनमें से किसका हायर ब्रीदिंग रेट होता है। सिंपली वे में क्वेश्चन पूछ रहा है, हायर ब्रीदिंग रेट किसका मच मोर हाई होता है, ये आप लोगों से पूछ रहा है। मैन का बिल्कुल हाई नहीं हो सकता, डॉग का बिल्कुल नहीं हो सकता, स्पैरो का बिल्कुल नहीं हो सकता, and the last one is option जो रह गया बी वाला, फिश, बिल्कुल सही आंसर है, फिश ही इसका राइट आंसर है। तो फिश का जो ब्रीदिंग, हायर ब्रीदिंग रेट होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, एज कंपेयर टू यहाँ पर जो ऑप्शन है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, during the deficiency of oxygen in tissue human beings pyruvic is converted into lactic acid in, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो बात की जा रही है during the deficiency of O two, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं मिल पा रही है हमारे शरीर के टिश्यू को, ठीक है, हमारे का मतलब यहाँ ह्यूमन बींग्स की बात हो रही है, और जो पायरुविक एसिड है वो क्या हो रहा है हमारे शरीर का जो मसल्स में पायरुविक एसिड पाया जाता है वो कन्वर्ट हो जा रहा है लैक्टिक एसिड में। अभी आप लोगों ने सीखा भी था इसका क्वेश्चन, तो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जा रहा है, तो ये प्रोसेस किस में हो रही थी, ठीक है, सेल्स के कौन से ऑर्गेनल में हो रही थी, ये आप लोगों से पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 18 में। तो सिंपली वे में यहाँ पर आप लोगों ने जैसे ग्लाइकोलिसिस पढ़ा था बिल्कुल उसी तरह से साइटोप्लाज्म यहाँ पर पढ़ना है, तो cytoplasm is the right suitable option of the given question, ठीक है, इसका राइट आंसर साइटोप्लाज्म होगा। Question number 19, the photosynthesis in the plant not taking place during the day time if the plant is release. Photosynthesis in plant, तो पौधे में जो फोटोसिंथेसिस होती है take place not during day time, अगर दिन के समय नहीं हो पा रही, if the plant is releasing, अगर प्लांट क्या रिलीज कर रहा है तो रिलीज क्या करेगा जिसकी वजह से फोटोसिंथेसिस प्रोसेस नहीं हो पाएगी। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे हैं, आपको बताना है कि क्या चीज़ रिलीज हो रही होगी जिसकी वजह से फोटोसिंथेसिस नहीं हो पा रही। तो आप लोगों ने पढ़ा था रिलीज हमेशा ऑक्सीजन गैस होती है, लेकिन due to the release of carbon dioxide जिसमें पेड़ पौधा ऑक्सीजन का निर्माण नहीं कर पाएगा, क्योंकि रिलीज क्या कर रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, अगर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस बिल्कुल भी नहीं हो पाएगी, ठीक है, क्लियर समझ में आ गया। अब उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने वीडियो अच्छे से समझ लिया होगा, और उम्मीद ये भी करता हूँ कि आने वाली जो अगले टू पार्ट्स की वीडियो रहेगी उसको भी आप लोग जल्द ही कंप्लीट कर लोगे। और मैं थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूँ बहुत ही जल्दी, आप लोग एक्टिव जरूर रहें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ा करें जिसमें आप लोगों को मैं समझा सकूँ, ठीक है। Thanks for watching this video.